हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं बच्चों, तो आज ये नोटिस तैयार कर लेना काफ़ी महत्वपूर्ण है और सीधा पूछा जाता है और आसानी से आप लिख भी सकते हैं। देखिए नोटिस बच्चों आप पूरा प्रश्न से ही लिखते हैं, बस लिखने का तरीका आपको पता होना चाहिए। जैसे सबसे पहले आपको क्वेश्चन पढ़ना है कि पूछा क्या गया है। Draft a notice for house captain and vice captain to attend a meeting. यानी यहाँ पर बोला गया कि एक आपको नोटिस बनाना है जिसमें सभी के सभी हाउस कैप्टन यानी कप्तान साहब एंड वाइस कैप्टन यानी वाइस कैप्टन का मतलब है उप कप्तान जितने भी हैं, टू अटेंड ये मीटिंग, सभी के सभी मीटिंग अटेंड करेंगे। To be presided over by the principal, मतलब ये जो मीटिंग का अध्यक्षता जो करने वाले हैं वो प्रिंसिपल सर हैं। To prepare a plan for the annual function, ये किसके लिए मीटिंग की जा रही है? ये प्लान बना रहे हैं वार्षिकोत्सव के लिए। You are the secretary of the student union, मतलब आप कौन हो? सेक्रेटरी हो। नाम लिखा है नहीं लिखा है, जब नाम ना लिखा हो तो आप अपने से नाम लिख देना। स्कूल फॉर एक्सीलेंस, ये भी बता दिया गया किस स्कूल से हो, एक्सीलेंस। शहडोल एमपी, यहां पर हो सकता था भोपाल, इंदौर, उज्जैन, कुछ भी हो सकता था। तो पहला पॉइंट आपका ये क्लियर हुआ कि भाई साहब स्कूल का नाम, तो आप नोटिस लिखोगे तो पहले सबसे स्कूल का नाम लिखोगे, government higher secondary excellence school या गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल है ना, फॉर एक्सीलेंस शहडोल मध्य प्रदेश। यानी यहाँ पे यदि उज्जैन होता, ग्वालियर होता तो वही लिखते। तो पहले नंबर पे जब पहले सबसे टीप में लिखना पड़ता है ना, हेडिंग में, कि ये जो नोटिस है किस विद्यालय के लिए है, किस चीज़ के बारे में है, तो ये आपको बताना पड़ेगा ना कि सभी के सभी ये क-, अ, जो इन्फॉर्मेशन है वो किसके लिए, गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल, ठीक है। और यहाँ पर आप लिख सकते हैं स्कूल फॉर एक्सीलेंस, क्योंकि ये एक्सीलेंस के स्कूल के लिए है। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी लिख दिया तो शासकीय विद्यालय होगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पर, अ, स्कूल ऑफ एक्सीलेंस के लिए है, ठीक है। और यहाँ पर शहडोल लिखा है तो शहडोल लिख देंगे, यदि यहाँ पर जो लिखा रहेगा। तो पहला जो पॉइंट हो गया बच्चों, ये आप कॉपी में बीचों बीच लिखेंगे government higher secondary school, school for excellence Shahdol MP. ये कहाँ से मैंने पाया? ये पूरा का पूरा प्रश्न से ही पा गया। यदि प्रश्न में किसी भी विद्यालय का नाम नहीं लिखा है फिर आप अपने से विद्यालय का नाम लिख देंगे। फिर बच्चों यहाँ पे आप डेट लिख देंगे कि भाई ये आज कौन सा डेट है, 15 मार्च 2024, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब नोटिस देना है, किस लिए नोटिस देना है यहां पर बोला गया है। देखिए मीटिंग करना है और मीटिंग किसके लिए है, एनुअल फंक्शन के लिए। तो नोटिस जब लिखेंगे बच्चों तो उसमें टॉपिक है कि किस टॉपिक पर चर्चा होगा, तो मीटिंग होगी मीटिंग फॉर एनुअल फंक्शन। देखो ना, मीटिंग फॉर एनुअल फंक्शन, तो ये जब हम यहाँ पे नोटिस लिखते हैं बच्चों तो मीटिंग फॉर एनुअल फंक्शन ये भी कहां से पा गया हमने, क्वेश्चन से। अभी कुछ भी नहीं किया हमने, अभी हमने पढ़ा कि भाई साहब हमको एक क्या करना है, एक नोटिस बनाना है। नोटिस बनाना है तो वो नोटिस किसके लिए, एक स्कूल के लिए। वो स्कूल कौन सा है, गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल है, ये स्कूल फॉर एक्सीलेंस है, वो शहडोल एमपी के लिए है। फिर आपने डेट लिख दिया, डेट लिखने में कोई पैसा नहीं लगना, कोई दिमाग नहीं लगना। फिर हम नोटिस बना रहे हैं तो नोटिस बड़े अक्षर से काले पेन से लिखेंगे, और किसके लिए नोटिस बना रहे हैं तो मीटिंग फॉर एनुअल फंक्शन। इतना तक तो क्लियर है, यहां तक तो सबको बन जाएगा। फिर यहीं से हम पूरा उठा रहे हैं, यहीं से पूरा उठा रहे हैं। अब बोला गया है कि भाई साहब आप कौन हो, आप कौन हो, आप हो कि secretary of the student union. तो ये जो आप लिखोगे लास्ट में जो लिखा जाता है, ठीक है, कि किसके द्वारा ये नोटिस तैयार किया जा रहा है, तो सेक्रेटरी है ना। मान लो लिख दिया कि दीपक साहू सेक्रेटरी स्कूल, है ना, स्कूल स्टूडेंट यूनियन, मतलब जो भी विद्यार्थियों का स्टूडेंट यूनियन भी लिख सकते हैं या स्कूल स्टूडेंट यूनियन। अब जो बीच में लिखा जाता है बच्चों, तो हम इंफॉर्मेशन देंगे सभी को, तो हम लिखेंगे कि all house captain and vice captain are informed, मतलब हम इंफॉर्मेशन देते हैं। किस लिए इंफॉर्मेशन देते हैं, अटेंड ये मीटिंग, अटेंड ये मीटिंग किसके रिगार्डिंग, रिगार्डिंग टू एनुअल फंक्शन। भाई हम वाइस मतलब ऑल यहाँ पे house captain and vice captain है ना, सबको हम क्या कर रहे हैं, इन्फॉर्म कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। किस लिए, अटेंड ये मीटिंग के लिए। वो मीटिंग किसके रिगार्डिंग हो रहा है, प्लानिंग बना रहे हैं। यहां पे देखिए ना, plan for the annual function, तो प्लानिंग द एनुअल फंक्शन है ना। फिर इतना आप लोग क्लियर कर लोगे। तो ये हम क्वेश्चन से ही लिख रहे हैं, all house captain and vice captain are informed, मतलब सभी को हम इन्फॉर्म दे रहे हैं टू अटेंड ये meeting regarding the planning of annual function. The meeting will be presided over by principal. यहां पे लिखा भी है कि presided over by the principal, यानी meeting to be presided over by the principal. हम वहीं से लिख रहे हैं पूरा का पूरा कहानी कि हम क्या कर रहे हैं, all house captain and vice captain information दे रहे हैं, अटेंड ये meeting, planning the annual function. फिर इतना कर दिए, फिर the meeting presided by the principal, इतना ही तो किया, आप कुछ भी नहीं किया। लास्ट में क्या लिखना है, डेट आपने पहले लिख दिया तो यहां लिखने की जरूरत नहीं है। फिर ये वेन्यू मतलब स्थान कहां पे, तो प्रिंसिपल ऑफिस में आना है, टाइम लिख देना इतने बजे से इतने बजे तक। फिर बच्चों यहां पर किसके द्वारा नोटिस तैयार किया गया, दीपक पटेल। यहां पर यदि आप दीपक साहू, दीपक हुड्डा कुछ भी लिख दो, सचिन तेंदुलकर कुछ भी लिख दो। यहां पर हम किसी का नाम भी यूज कर सकते हैं, जरूरी थोड़ी ना है कि मान लीजिए धोनी का नाम लिखे तो भाई धोनी एक महान व्यक्ति है तो उनका हम नहीं लिख सकते, किसी का भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर आप हमारा नाम लिख देना Shiv Sir, है ना, शिव पटेल लिख देना, ठीक है, Shiv Patel secretary school student union, ठीक है, कुछ भी लिख दो। यदि यदि ध्यान रखना, यदि यहां पे क्वेश्चन पे नाम दे दिया गया Q U R Sonali Verma, you are secretary of school student union, write a notice या ड्राफ्ट ए नोटिस टू, है ना, जो भी डिजाइन करना है, यदि नाम दे दिया तो लास्ट में फिर आप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही नाम लिखेंगे। ध्यान ये रखना, इस पॉइंट को ध्यान में रखना बच्चों। बाकी आप बनाने का तरीका कि हमने स्कूल का नाम यहीं से लिया, फिर डेट हम अपने मन से लिख दिया, फिर नोटिस किसके लिए है, meeting for the annual annual function ये कर दिया। हम किसको इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं, all house captain and vice captain. Meeting किसके लिए बच्चों, meeting for the annual function के लिए हम इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, तो ये लिखना है। हाँ, स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, स्क्रीनशॉट ले लो, समय देता हूँ, स्क्रीनशॉट आप ले लो। कुछ बच्चे कहेंगे स्क्रीनशॉट ही नहीं लिया हमने। बाकी टेलीग्राम हमारे चैनल पर टेलीग्राम भैया ज्वाइन कर लो, है ना, टेलीग्राम में भी इसको मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है। Shiv Coaching Classes के नाम से टेलीग्राम है। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें।